सो गाइज एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। मैं वापस आ गया instagram reels के एक और ट्रेंडिंग वीडियो का ट्यूटोरियल को लेकर। तो सबसे पहले आप वीडियो देख लो जिस वीडियो का ट्यूटोरियल मैं आपको देने वाला हूं। तो जैसा कि आपने वीडियो में देखा कि एक व्हाट्सएप मैसेज आता है मम्मी का कि Beta Kidhar Ho, Tere liye rishta aaya hai, जल्दी आ। उसका बेटा जो है काफी तेजी से कार लेके आ रहा है, मतलब शादी करने का बहुत जल्दी है। तो ये वीडियो थोड़ा फनी है, लेकिन आप बनाओगे तो आपका भी वायरल होगा, क्योंकि ये वीडियो जो है instagram reels पे बहुत वायरल हुआ है और अभी भी हो रहा है। और मैं आपको बहुत आसान तरीके से बताऊंगा कि ऐसा वीडियो आप कैसे बना सकते हो। तो देखो, ऐसा वीडियो बनाने के लिए आपके पास कुछ चीजें होनी चाहिए, वो सबसे पहले मैं आपको बता दूं। तो आपके पास आपका खुद का एक फोटो होना चाहिए जो कि आपके पास होगा, और दूसरा Background Music चाहिए। म्यूजिक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, मेरे टेलीग्राम चैनल से आप उसे डाउनलोड कर सकते हो। तीसरा चीज, आपके पास वो कार जो स्पीड में आ रहा है उसका फुटेज होना चाहिए। फुटेज का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो। एंड तीसरा चीज व्हाट्सअप चैटिंग, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये व्हाट्सअप चैटिंग जो है मैंने खुद बनाया है, उसका भी फुटेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मेरे टेलीग्राम चैनल पे भी अपलोड है, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो कुल मिलाकर बात यह है कि वीडियो में जो भी चीजें लगेगी सभी मेरे टेलीग्राम चैनल पे अपलोड है, आप जरूर ज्वाइन करें और उसे फ्री में डाउनलोड करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में है और कमेंट में भी पिन किया हुआ है। तो जैसे ये सभी चीज आप डाउनलोड कर लोगे उसके बाद सीधे चलना है आपको काइनमास्टर पर, वीडियो को कैसे एडिट करना है चलो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन करना है। तो हम इसे ओपन करते हैं। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। नाइन इंटू सिक्सटीन का रेशियो सिलेक्ट करके और यहाँ से कर देना है आपको नेक्स्ट। फिर आपको मीडिया पे क्लिक करके अपना एक फ़ोटो लेना है। तो मीडिया पे क्लिक करते हैं और आप जिस भी फोटो पे बनाना चाहते हो उस फोटो को ले लो। तो मैं अपना एक फ़ोटो ले लेता हूँ और इसे कट कर देता हूँ। इस फोटो को थोड़ा सा आपको बड़ा कर देना है और उसके बाद देखो फोटो पूरा स्क्रीन पे फिट नहीं है, तो इसे फिट करने के लिए आपको क्या करना है कि फोटो के शुरू में आना है और इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इसे रिसाइज का ऑप्शन कहा जाता है। इस पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। दो उंगली की सहायता से ऐसे फोटो को जूम करके आपको जो है स्क्रीन पे ऐसे फिट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे इसे फिट कर लेता हूँ। फिट कर लेने के बाद आपको यहाँ पे इक्वल वाला ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे क्लिक कर दोगे तो ये आगे से लेके पीछे तक पूरा फिट हो जाएगा। फिर आपको ओके कर देना है। फिर इसके शुरू में आपको आना है, फिर से मीडिया पे क्लिक करना है और इस बार कार वाला फुटेज लेना है जो कि मैंने टेलीग्राम चैनल पे डाला हुआ है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। तो इस कार वाले फुटेज को हम यहाँ पे लेके आ जाते हैं। अब इसके बैकग्राउंड में आपको साउंड लगाना है। साउंड लगाने के लिए वीडियो के एकदम शुरू में आ जाओ ऑडियो पे क्लिक करो, यहाँ सॉन्ग्स पे क्लिक करो और उस सॉन्ग को आपको चूज़ करना है जिस सॉन्ग को आपको बैकग्राउंड में लगाना है। तो यहाँ पे बेटा कहाँ हो, तो इस साउंड को हम ले लेते हैं। ओके, तो साउंड इसके बैकग्राउंड में आ चुका है। अब आपको वीडियो के शुरू में आना है, लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है और इस बार आपको व्हाट्सएप चैटिंग का फुटेज को लेना है। इसे भी मैंने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। फिर आपको इस पर क्लिक करके इसे फुल स्क्रीन कर लेना है। तो इस पर क्लिक कर दोगे फुल स्क्रीन हो जाएगा, या आप इस एरो की सहायता से भी कर सकते हो ऐसे। तो यहाँ पे मैंने इसे फुल स्क्रीन करके ओके कर दिया। अब गाइज इसके जो ब्लू स्क्रीन है उसे हटाना है, तो उसके लिए इस पर क्लिक करो और यहाँ पे क्रोमा की का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करो और इसे इनेबल कर दो। तो देखो वो हट चुका है। अब थोड़ा सा आपको ऐसे ओके कर देना है, थोड़ा सा इधर उधर इसे सेलेक्ट करना है ताकि ये हाईलाइट कुछ ज़्यादा ही हो जाए। तो हम इस पर क्लिक करते हैं तो देखो ये हाईलाइट ज़्यादा हो चुका है। अब यहाँ पे देख सकते हो ऐसे कुछ मैसेज आएगा साउंड के हिसाब से, देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ रहा है। अब गाइज आपको एक चीज़ और करना है कि ये जो फुटेज आपका जहाँ तक है वहीं तक आपका फ़ोटो रहना चाहिए। तो इधर एक्स्ट्रा फ़ोटो है तो इसे कट करना है, तो इस पर क्लिक करो, कैंची पे क्लिक करो और एक्स्ट्रा पार्ट राइट साइड में है इसलिए हम इसे राइट से ट्रिम कर देते हैं। ओके, अब गाइज इसमें आपको डेट और आपका टाइम जोड़ना है, तो उसके लिए लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करो, टेक्स्ट पे क्लिक करो और यहाँ पे आप जो भी टाइम डालना चाहते हो वो टाइम डाल, तो मैं बारह बज के और पंद्रह मिनट डाल देता हूँ और ओके, ठीक है। और इसे थोड़ा सा ऐसे बड़ा करके और यहाँ पे रख दो इस पॉइंट पे, ठीक है, स्क्रीन के एकदम बीचों बीच। और इसे भी आपको यहीं तक रखना है जहाँ तक आपका ये फुटेज है, ठीक है। अब इसके नीचे आपको डे और डेट लिखना है, तो उसके लिए फिर से लेयर पे क्लिक करके टेक्स्ट पे क्लिक करो और आज का डेट और जो भी डे है वो आपको लिखना है। तो आज इधर ट्यूसडे है तो मैं यहाँ पे ट्यूसडे लिख दिया। फिर आपको एक कोमा देना है, स्पेस देना है और उसके बाद जो भी डेट है वो डेट आपको लिख देना है। तो यहाँ पे सिक्स जुलाई है, इसके बीच में भी स्पेस, कुछ इस तरह से लिख के आपको ओके करना है और इसे इसके नीचे थोड़ा सा बड़ा करके लगा देना है आपका, ये देखो टाइम के नीचे, और इसे भी यहीं तक आपको रखना है जहाँ तक आपका फुटेज है। ओके, तो इस तरह से देखो आपका ऐसा लग रहा है कि यार स्क्रीन के ऊपर आ रहा है आपका मैसेज जो है, ठीक है। अब थोड़ा सा और काम बचा है उसे कर दोगे बस आपका रेडी हो जाएगा। तो आपको क्या करना है कि इस वाले फ़ोटो के एकदम लास्ट में आपको आना है ऐसे, और यहाँ पे एक कैमरा का आइकन है, इस पर क्लिक करके और इस पर क्लिक कर दोगे capture and add as a clip, तो देखो एक फ़ोटो जो है खींच के और बगल में आ जाएगा। अब इस फोटो को आपको छोटा करना है, इतना छोटा करना है कि ये वीडियो साउंड के बराबर में आ जाए। तो ऐसे पढ़ के इधर की तरफ करते जाओ, करते बाद आपका वीडियो जो है फाइनली रेडी हो चुका है। अब इसे प्ले करोगे तो देखो कुछ इस तरह का आपको दिखाई देगा। यहाँ पे मैसेज आ रहा है, मैसेज जैसे ही आएगा, मैंने इस फुटेज में ऑलरेडी लगा दिया था इफेक्ट, तो इफेक्ट पहले से लगा हुआ है, आपका वीडियो जो है रेडी हो चुका है। अब इसे आपको एक्सपोर्ट करना है तो इस पर क्लिक कर दो और यहाँ से आपको सेवन P thirty या हज़ार अस्सी पी थर्टी सेलेक्ट करके यहाँ से कर लेना है सेव और ये एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे एक्सपोर्ट होता है आपको उसी साउंड पे इस वीडियो को अपलोड करना है जिस साउंड पे ये वीडियो वायरल हुआ है। साउंड का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उसी साउंड पे आपको जाके अपलोड करना है।
Hey, girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with.
So guys ये था आज का ट्यूटोरियल। I hope कि आपको भी ये वीडियो बनाना आ गया होगा। बहुत ही आसान है ना। अगर आपको वीडियो एडिटिंग पसंद में आया हो तो एक लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, एक प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। हमें आपका एक कमेंट बहुत मोटिवेट करता है। और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि मैं जो भी ट्यूटोरियल देता हूँ और जो भी उसमें यूज करता हूँ सारा का सारा मटेरियल टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देता हूँ। वहाँ से आपको डाउनलोड करने में बहुत आसानी होगी। तो मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग नए ट्रेंडिंग वीडियो के ट्यूटोरियल में, तब तक के लिए बाय बाय।